हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में कोबी और भेड़िया की AMAR PREM SERIES या कह लीजिए उद्गम श्रृंखला की कॉमिक VAN RAKSHAK का दूसरा और अंतिम भाग। भक्षकों के दल का नेतृत्व यही कर रहा है। सर, ए वृक्ष लताओ, बढ़कर जकड़ लो शैतान के उड़नयान को। ओ ये क्या, कुछ गड़बड़ है यहाँ, आँखें धोखा खा रही हैं। ये क्या, उसे छोड़ क्यों दिया? उसे छोड़ो मत, उसे नीचे पटको। ए वृक्षों, अपने मोटे तनों से उसकी राह रोक लो। बूम। वाकई कुछ गड़बड़ है। मेरे आग्रह पर वृक्षों की शाखा हिली तक नहीं, ऐसा आज तक नहीं हुआ। पर यह सोचने में समय, पर यह सोचने में समय व्यर्थ नहीं करना, क्योंकि अगर मैंने इसे समय दे दिया तो ये मेरा समय नहीं, यहीं खत्म कर देगा। शत्रुओं से लड़ने के लिए अचानक प्रकृति की शक्तियां मुझे मिलना बंद हो गई हैं, पर कुछ शक्तियां और हैं मेरे पास जो प्रकृति के नियमों से नहीं बंधी, जैसे भेड़िया देवता की प्रलंकारी गदा। हे भेड़िया देवता, मदद! शैतानों को यहाँ बर्दाश्त नहीं करूंगा। था भक्षकों का हमला तो विफल हो गया, लेकिन प्रकृति ने मदद क्यों नहीं की? हे प्रकृति, आपने मेरी मदद क्यों नहीं की? जंगल की रक्षा के लिए तुमने कई बार अपने प्राणों को संकट में डाला। मैं तुम पर प्रसन्न थी। मैंने तुम पर विश्वास कर सृष्टि के इस पूरे हिस्से की रक्षा का दायित्व तुम्हें सौंपा था भेड़िया, मगर तुमने विश्वासघात किया, मेरे विश्वास को तोड़ डाला। विश्वासघात? तुमने नियम भंग किया है। युगों से चले आ रहे सांप को जीवित किया है तुमने। सांप? अब भुगतना होगा। ठहरो, कहाँ जा रही हो? रुको, यह रुष्टता उचित नहीं। मुझसे क्या भूल हुई है? कैसा शाप है मुझ पर? कैसे जीवित कर दिया मैंने सांप को? मुझे बताओ, तुम ऐसे नहीं जा सकती। लौटो, मुझे बताओ। मुझसे कोई चूक हुई हो तो मुझे दंड दो। पूरी मानवता का साथ मत छोड़ो। युगों युगों से कैसा शाप चला आ रहा है मुझ पर, जिसे मैं नहीं जानता। कौन जानता है? गुरुराज भाटकी? हाँ, गुरुराज भाटकी अवश्य जानते होंगे। हे गुरुराज भाटकी, ये संकट मेरे अकेले का नहीं, प्रकृति साथ छोड़ रही है। आपको आना होगा शिष्य की मदद को। वो नहीं आ रहे तो फिर कौन बता सकता है? कौन है जो मेरे अतीत से परिचित है? हे भेड़िया देवता, शिष्य की पुकार सुनो, आओ मदद करो। भेड़िया देवता भी नहीं आए, फिर कौन एक शख्स है और है? हाँ, एक शख्स और है। मुझे लौटना होगा। प्रकृति तो मानव का जीवन है, वो रूठ गई तो सारी मानवता संकट में पड़ जाएगी। मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। ये ये क्या, भेड़िया रक्षक घायल पड़े हैं? महारक्षक वृद्धक, ये सब कैसे हुआ? किसने किया? शत्रु रक्तिम की बेटी ने। वृद्धक का इशारा जेन की ओर था। उसने ऐसा क्यों किया? संतुलक गायब है। जेन ऐसा नहीं कर सकती। उसने मुझे धोखा दिया है, मेरे प्रेम को छला है। क्यों? उफ, संतुलक के गायब होने का परिणाम बड़ा भयानक होने वाला है। यही वो एकमात्र वस्तु थी जो पश्चिमी गोलार्ध के खतरनाक व जहरीले प्रदूषण के प्रभाव को पूर्वी गोलार्ध तक पहुंचने से रोकती थी। संतुलक के चले जाने का मतलब होगा पूर्वी गोलार्ध की तबाही। प्रकृति ने भी साथ देना छोड़ दिया।
कैसे बचा पाऊँगा अब मैं हरियाली को, जीवन को? फूजो मानस ज्ञानालय की में, ज्ञानालय ही मेरी मदद कर सकता है। पाँच हज़ार साल पहले फूजो बाबा जंगल की रक्षा में मेरे प्रेरक थे। यही वो शख्स है जो आज भी मेरी मदद कर सकते हैं। उनके अद्भुत ज्ञान के कारण मेरी बहुत सी मुश्किलें उस वक्त भी हल होती थी। फूजो बाबा तो नहीं रहे, किंतु उनका ज्ञान रह गया। प्रकृति ने उन्हें मरने नहीं दिया था। बाबा, प्रकृति रुष्ट हो गई है। भेड़िया देवता भी मेरी पुकार पर नहीं आए। कारण, अब ये देवभूमि नहीं रही। तुमने नियम भंग किया, जिसके कारण तुमसे शाप जीवित हुआ है। प्रकृति भी यही कह रही थी। कैसा नियम, कैसा शाप बाबा? ब्रह्मांड एक अबूझ पहेली है। अनंत रहस्यों को अपने भीतर समेटे हुए कई आकाश गंगाएँ। प्रत्येक आकाश गंगा में कई कई ग्रह हैं। ब्रह्मांड की ऐसा ही एक आकाश गंगा थी, सवान, सवाना, जिसके सभी ग्रह हरियाली और वनस्पतियों से भरपूर थे। किसी ग्रह पर जीवन का आधार होती है यही हरियाली। सवाना आकाश गंगा के प्रत्येक ग्रह पर जीवन था। किसी ग्रह पर सिंह मानव रहते थे तो किसी ग्रह पर मछली मानव तो किसी ग्रह पर गरुड़ मानव। सभी प्रकृति के उपासक थे और प्रकृति उनका मुक्ति, मुक्त रूप से पालन करती थी। सिंह लोक में वृक्षों पर ही मांस पिंड उगते थे, जो गजलोक में अथाह गन्नों की पैदावार होती थी। प्रकृति ही इन्हें संचार, वाहन इत्यादि सभी सुविधाएँ प्रदान करती थी। सवाना में एक तरफ़ प्रकृति थी तो दूसरी तरफ़ थी प्रलय प्रलय जो विनाशकारी शक्ति थी। उसके अनुयायी थे निशाची, जो ग्रहों की उर्वरा शक्ति पर जीवित रहते थे। सवाना के ग्रहों पर भोजन की कोई कमी नहीं है। तुम ग्रहों की उर्वरा शक्ति को चूस कर ग्रहों को बंजर कर सकते हो। तुम प्रकृति को तबाह कर सकते हो। जाओ, सवाना के सभी ग्रहों की उर्वरा शक्ति को नष्ट कर डालो। भूमि की उर्वरा शक्ति चूसने के लिए निशाची वृक्षों को अपना निशाना बनाते थे। हमारी भुजाओं पर बने चूषक वृक्षों की शाखाओं से उनके पोषक तत्वों सहित भूमि की उर्वरा शक्ति को सहजता से चूस लेते हैं। हरे भरे वृक्ष सूख कर ठूठ बन रहे थे। वो रहे निशाची, वो वृक्षों के ज़रिए भूमि की उर्वरा शक्ति को चूस रहे हैं। उर्वरा शक्ति खींचने से वृक्ष मर रहे हैं। निशाचियों व पशु मानवों में एक भयंकर युद्ध छिड़ गया। वानर लोक पर निशाचियों का हमला हुआ। हा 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 हा, जल प्रलय के पंखों में है जल तक में तूफ़ान लाने की शक्ति। जल प्रलय सबको डुबो देगा। निशाची बाढ़ का कहर मचाकर वानर प्रजाति का अंत कर देंगे। पुत्री आदि, ये संकट का समय है। तुम्हारा मित्र अंत कहाँ है? वही, वह इस प्रलय में हमसे बिछुड़ गया है पिताश्री। बाढ़ को एक ही उपाय द्वारा रोका जा सकता है पूजनीय सम्राज्ञी, बाँध बनाकर। अंत की प्रार्थना पर चट्टानों ने बाँध बना दिया। उधर देखो, हे महाशक्ति, निशाचियों की क्रूर सेना नीचे उतर रही है। हम सीधे सीधे इनका मुकाबला नहीं कर सकते। ऐसा करने में बुद्धिमानी भी नहीं। हमें अपने छद्म विद्या का प्रयोग करना होगा। छद्म विद्या का प्रयोग कर सभी ने धर लिया निशाचियों जैसा ही रूप। हमें निशाचियों के रूप में देखकर शैतान अगले ग्रह की ओर बढ़ गए। खतरा टल गया है। निशाचियों के हमले बढ़ गए हैं। हाँ, इनके हमलों से बचने के लिए छद्म विद्या की साधना करना हमारे लिए काफ़ी लाभदायक रहा, अन्यथा बाण बचाने मुश्किल थे। सॉरी, प्राण बचाने मुश्किल थे, किंतु ऐसा कब तक चलेगा?
हाँ मुझे स्वयं में कायरता का बोध होता है। मैं वानर ग्रह की सम्राज्ञी हूँ। इस दुख को मैं सम, मैं भी समझती हूँ। शत्रुओं की ताकत का एहसास मुझे तिलमिला देता है। मैं कुछ करना चाहती हूँ। हम भेड़िया लोग की मदद देंगे। किंतु सवाना में भेड़ियों से भी अधिक शक्तिशाली प्राणियों के ग्रह जैसे सिंह, चीता, गज, गरुड़, भेल इत्यादि। ऐसा तुम कदापि ना कहते यदि एक बार भेड़िया लोग भेड़ान का भ्रमण कर लेते। अति क्रूर है वो। मैं तुम्हें बताता हूँ कि क्या भला है वो। एक बार मैं और वानर लोग की सम्राज्ञी रूप परिवर्तित करके सवाना में भ्रमण कर रहे थे। हमें दो शक्तिपुंज दिखे, जिनका पीछा करते हुए हम भेड़िया लोग के भेड़ान में जा पहुँचे। हम दोनों ने भी भेड़िया के छद्म, भेड़ियों का छद्म रूप धारण कर लिया। शक्ति शक्ति शक्ति! मुंड पर्वत इनकी शक्ति का स्रोत है, किंतु इन लोगों ने अपने ही लोगों के मुंड क्यों काट रखे हैं? उत्तर में शीघ्र ही मिल गया। उखाड़ लो इन सबके मुंड। वहाँ कई कबीले थे जो एक दूसरे के कट्टर शत्रु थे। खच खच, खचाक खचाक, आ आ। शक्ति के मद में चूर। ले चलो इन मुंडों को क्रूराक्ष के पास। क्रूराक्ष कौन है? भेड़िया जाति के सबसे बड़े शक्तिशाली और खूंखार कबीले खूंखारा का सरदार क्रूराक्ष। भेंट स्वीकार हो क्रूराक्ष। बदले में हम चाहते हैं कि तुम्हारे कबीले के भेड़िया हमारे कबीले पर कभी आक्रमण न करें। मित्रता के लिए भेंट लाने की खूब सोची सरदार भगोड़ा। खचाक किंतु खूंखारा कबीले का एक एक भेड़िया अपनी शक्ति के मुंड पर्वत स्वयं के उखाड़िए मुंडों से ही बनाता है। यही यहाँ का नियम है जिसे हम तोड़ नहीं सकते। था था क्योंकि नियम भंग यानी पतन निश्चित। क्रूराक्ष के पास भेड़िया ग्रह का सबसे बड़ा मुंड पर्वत था। मुंड पर्वत हमारी शक्ति का परिचय। उफ, इतनी क्रूरता, इतनी हिंसकता, इतनी निशंसता, इससे पहले हमने कहीं नहीं देखी। खुंखारा कबीले का सरदार होने के नाते पराजय शत्रुओं के मांस मज्जा को कुंभों में डालकर अपने रक्त से केवल मैं ही जन्म दे सकता हूँ यहाँ भेड़िया शिशुओं को। पहले स्त्रियाँ हो करती थी शिशु सृष्टि के लिए, लेकिन स्त्रियाँ दुर्बलता की प्रतीक थी, उन्हें चुन चुनकर हमने ही मार डाला। कन्याओं को भी पैदा होते ही मारा जाने लगा और एक दिन ऐसा आ गया कि कन्याओं ने जन्म लेना ही बंद कर दिया। भेड़ियों को स्वयं के जन्म के लिए तिलिस्मी कुंभ सृष्टि का सहारा लेना पड़ा। इस प्रकार तय हुआ कि हम मदद के भेड़िया ग्रह पर ही जाएँगे। घुसपैठिए मैं वानर ग्रह की सम्राज्ञी माताहारी हूँ। हाँ और मैं इनका पति यतिकूट। यह भेड़िया ग्रह है और मैं यहाँ का सम्राट क्रूराक्ष। यहाँ बाहरी प्राणियों का प्राणियों का प्रवेश वर्जित है, फिर चाहे वो सम्राट हो या सम्राज्ञी, तुम्हें दंडित किया जाएगा। आप शक्तिशाली हैं, हम आपसे मदद के उद्देश्य से यहाँ आए हैं। मदद कमजोरी व कायरता की निशानी है। वो देखो, बाहरी प्राणी, यह यहाँ तबाही के उद्देश्य से आए थे। हम मित्र हैं, हमारा शत्रु एक है, क्रूर निशाची। मित्र शब्द से यहाँ कोई परिचित नहीं, शत्रु के लिए मैं अकेला काफ़ी हूँ। हमें तुम दोनों की दीनहीन काया देखकर दया आ रही है, अन्यथा कब का सिर उड़ा चुके होते। तो मैं मारना हमारी शक्ति का अपमान है। क्रूर मूर्ख, इन दोनों की पूंछ काट कर इन्हें ग्रह से बाहर फेंक दो।
खचाक खचाक, हा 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 हा। तुम शक्ति के मद में चूर हो, एक दिन यह नशा टूटेगा। माता हारी व यतिकूट अपमानित होकर लौट आए। यदि वे हमारा वध कर डालते तो उनके लिए उचित होता, किंतु मैं प्रण लेती हूँ कि दीनहीन काया वाली ये वानरी एक दिन समस्त भेड़ियों के लिए नाश का कारण बनेगी। सवाना के सभी ताकतवर पशु मानव, सॉरी, निशाचियों के प्रयोग से, प्रकोप से सवाना का प्रत्येक ग्रह त्रस्त था। सवाना के सभी ताकतवर पशु मानवों ने मिलकर पशु संघ का गठन किया और निशाचियों से टक्कर लेने के लिए रक्षा दल की स्थापना की गई। रक्षा दल में सबसे शक्तिशाली लड़ाकी व जाबाज जातियों को शामिल किया गया। प्रत्येक ग्रह का एक रक्षा दल हर समय किसी भी संकट का सामना करने को तैयार रहेगा। आवश्यकता पड़ने पर इन्हें पशु संघ द्वारा मदद भी दी जाएगी। अब हम एकजुट होकर दुष्ट निशाचियों का मुकाबला करेंगे। भेड़िया लोग भेड़ान को भी रक्षा दल में सम्मिलित होने का निमंत्रण भेजा गया, किंतु अपनी ताकत के नशे में उन्होंने यह निमंत्रण ठुकरा दिया। दूसरी तरफ़ ताकत की दृष्टि से दोयम दर्जे का जानकर वानर लोग को निमंत्रण ही नहीं दिया गया, जिसे माता हरि ने अपना अपमान समझा। रक्षा दल व निशाचियों में घोर युद्ध हुआ। रक्षा दल की परीक्षा है आज, किंतु निशाचियों से रक्षा दल पराजित हुआ। हताश पशु संघ ने बुद्धि बल को पहचाना और माता हरि को पशु संघ में आमंत्रित किया। पूरी वानर जाति के लिए यह शुभ संकेत था कि रक्षा दल ने माता हरि को आमंत्रित किया था। हे वानर सम्राज्ञी, हमने सुना है कि निशाची वानर लोग को आज तक कोई क्षति नहीं पहुँचा सके। क्या तुम निशाचियों से निपटने की कोई युक्ति या किसी शक्ति के विषय में हमें बता सकते हो? उस शक्ति का नाम है क्रूराक्ष। मगर भेड़िए को, भेड़िए तो निरंकुश हैं। वे मदद नहीं करेंगे, बल्कि वहाँ जाने वाले पशु संघ पर ही आक्रमण करके उसे भी मार देंगे। वे दरिंदे हैं, वो रक्षा के लिए हरगिज तैयार नहीं होंगे। वो अवश्य तैयार होंगे। निशाचियों का अंत भेड़िया ही करेंगे और यह दुष्कर कार्य करवाएगी माता हारी। यति, मुझे भेड़िया लोग जाना होगा। निशाची का वेश क्यों धर रही हो? वक्त आ गया यतिकूट। भेड़ियों से अपने अपमान का बदला लेने का वक्त आ गया है। मैं एक तीर से कई शिकार करूँगी। षड्यंत्रों की राजनीति से कुछ हासिल ना होगा सम्राज्ञी। तुम बच्चे हो अंत। अभी ये बात तुम्हारी समझ में नहीं आएगी कि राजनीति बिना षड्यंत्रों के चली के चल ही नहीं सकती। माता हरी निशाची के वेश में क्रूराक्ष के समक्ष पहुँची। क्रूराक्ष, मैं निशाचियों का दूध निशाचा, तुम्हारे लिए निशाचियों का पैगाम लाया हूँ। निशाची सवाना में सभी ग्रहों में सर्वाधिक शक्तिशाली व श्रेष्ठ है। तुम लोगों ने हमारे नागरिकों को मारकर जो धृष्टता की है, उसका अंजाम तुम्हारी मृत्यु होगा। मिटा दिए जाओगे। उससे पहले ही तुम्हारी गुलामी उससे पहले ही हमारी गुलामी स्वीकार कर लो। यदि हमारा प्रस्ताव मंजूर है तो नरमुंड हमारे दूध को सौंप दो, वरना निशाची भेड़िया लोग को जलाकर खाक कर देंगे। आग फड़काकर तुरंत वहाँ से निकल भागी माता हारी। निशाचियों के पैगाम से कुपित समस्त भेड़िया मानवों ने निशाची ग्रह के अस्तित्व को ही मिटा देने की ठान ली थी। हे नरमुंड पर्वत की समस्त शक्तियों, मुझमें प्रवेश करो। समूचे निशाची ग्रह का अंत करके ही लौटेगा।
निशाचियों पर टूट पड़ा भेड़ान के भेड़िया मानवों का कहर। यह ग्रह अब जीवन को तरस जाएगा। धम! भयंकर रक्तपात के पश्चात भेड़िया मानवों ने निशाचियों का अंत कर डाला। भेड़िया लोग जिंदाबाद, क्रूराक्ष जिंदाबाद। वो कम्बखत दूत अभी भी कहीं दिखाई नहीं पड़ा। भीड़ में मर गया होगा सम्राट। निशाचियों ने भेड़ियों की तीन चौथाई सेना को मार डाला। हम सबकी जान पर आ बनी। एक चौथाई बचे हम, वो भी टूटे फूटे घायल रक्त रंजित। तुम भी कुछ नहीं कर सके क्रूराक्ष, फिर भी हम विजयनाथ करके प्रसन्न हो रहे हैं। यह विजय नहीं है, सॉरी। और मर गया हमारी ताकत का वो दम भी कि सवाना के सभी ग्रहों में सर्वाधिक शक्तिशाली और खूंखार है हम। क्या चाहता है क्रूरा? हमें और शक्तिशाली होना होगा। एक एक भेड़िया के पास पूरे पूरे निशाची ग्रह की ताकत के बराबर ताकत होनी चाहिए। हम और भेड़िया पैदा करेंगे, अर्थात और ताकत। भेड़ियों को जनसंख्या की नहीं, क्रूराक्ष ताकत की आवश्यकता है। ऐसी ताकत कहाँ से आएगी? क्रूराक्ष, वो क्या है? वह कोई स्त्री है। ये किसी साधना में बैठी है। कौन है ये? इसके शरीर से अद्भुत प्रकाश फूट रहा है। परंतु ये स्त्री है। चलो यहाँ से। ये स्त्री अवश्य, किंतु साधारण नहीं। मैं इसी से पूछता हूँ। मैं ग्रह शक्ति हूँ। मुझे केवल वही स्पर्श करे जो मुझसे विवाह का इच्छुक हो। मेरे अंदर इस ग्रह के निर्माण एवं विनाश की समस्त शक्तियाँ मौजूद हैं। जो मुझसे विवाह करेगा, ये शक्तियाँ उसे प्राप्त होंगी और वो बनेगा इस ब्रह्मांड का सर्वाधिक शक्तिशाली प्राणी। तो फिर तुम्हें मैं स्पर्श करूँगा। शक्तिशाली बनने के लिए एक स्त्री की मदद लेना मेरे नियमों के विरुद्ध है, किंतु हमारे लिए नहीं। हा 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 हा। ठहरो, अन्यथा सब भस्म हो जाओगे। मुझे स्पर्श करने से पूर्व अपनी योग्यताओं को सिद्ध करना होगा। मुझे वही स्पर्श कर सकेगा जो रक्षा दल के प्राणियों के सबसे अधिक मुंड काट कर लाएगा। भेड़िए निकल पड़े नरसंहार मचाने। ताकत में बेजोड़ हूँ मैं। सम्राट क्रूराक्ष के नरमुंड पर्वत के सर्वाधिक मुंड मैंने ही काटे हैं। ग्रह शक्ति को प्राप्त करने का एक ही अर्थ है, पूरे सवाना पर शासन। भेड़ियों के जाते ही क्रूर चमक आ गई ग्रह शक्ति की आँखों में। भेड़िए मेरी चाल में फंस गए, दीनहीन काया वाली एक वानरी की चाल में। माताहारी की चाल ने कैसे बनाया एक VAN RAKSHAK को शापित रक्षक। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं अमर प्रेम या उद्गम सीरीज की अगली कॉमिक्स शापित रक्षक में। तब तक के लिए धन्यवाद।